अबे ओ दो कौड़ी की चौकीदार, तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरे ऊपर हाथ उठाने की?
अबे ओ, पागल हो गया क्या जो तू मैडम के ऊपर हाथ उठा रहा है? तुझे मालूम नहीं है मैडम इस कंपनी की मैनेजर हैं, अगर उन्हें गुस्सा आ गया ना तो तुझे कंपनी से बाहर कर देंगी।
ये होती कौन है मुझे इस कंपनी से बाहर निकालने वाली? इसमें ना इतनी हिम्मत नहीं है जो मुझे नौकरी से निकाल सके।
दो कौड़ी की सिक्योरिटी गार्ड, ये मत भूल कि ये पूरी कंपनी मेरे इशारों पे चलती है। मैं इस कंपनी की मैनेजर हूँ, अगर मैं चाहूँ ना तो तुझे दो मिनट में इस कंपनी से बाहर निकाल सकती हूँ।
ये नौकरी से निकालने की धमकी किसे दे रही है तू? तुझमें ना इतनी हिम्मत नहीं है जो तू मुझे नौकरी से निकाल सके। और अगर तुझमें हिम्मत है ना तो अभी के अभी, अभी के अभी तू मुझे नौकरी से निकाल कर दिखा, तब देखता हूं मैं कि तू इस कंपनी की मैनेजर है या फिर नहीं।
आज इस सिक्योरिटी गार्ड को हो क्या गया है जो ये ऐसी बातें कर रहा है? आज से पहले तो उसने ऐसी बात कभी नहीं की।
और मैडम, हमारी कंपनी के अंदर जितने भी सिक्योरिटी गार्ड काम कर रहे हैं उन सब में ये सबसे सीधा इंसान है। आज तक ये किसी से उल्टा नहीं चला है, लेकिन आज तुमसे अचानक इतना उल्टा सीधा बोल रहा है, मुझे भी कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि इसे हो क्या गया है।
नहीं है हिम्मत मुझे नौकरी से निकालने की? अरे निकाल भी कैसे सकती हो, क्योंकि ये पूरी कंपनी ना मैं चलाता हूं, मैं, मेरे बिना ये कंपनी चल नहीं सकती।
अच्छा, तो तुझे इस बात का घमंड है अपने ऊपर कि तेरे बिना ये कंपनी चल नहीं सकती, तो अभी के अभी मैं तुझे इस कंपनी से बाहर निकालती हूँ, फिर देखूंगी ये कंपनी कैसे नहीं चलेगी। निकल जाए यहाँ से, और आज के बाद इस कंपनी की तरफ मुड़कर भी मत देख लेना।
हाँ ठीक है, जा रहा हूँ, और देख लेना ये कंपनी ना मेरे जाने के बाद ज्यादा दिनों तक टिकेगी नहीं। चलता हूँ अब मैं।
मैडम, ये तो आपने बहुत अच्छा किया, उस गार्ड को कंपनी से बाहर निकाल दिया। अगर इस मामले के बारे में कंपनी के और एम्प्लॉयज़ को पता चल जाता ना कि उसने तुम्हारे ऊपर हाथ उठाया है तो तुम्हारी बहुत बेइज्जती हो जाती।
हाँ वीर, तुम कह तो ठीक रहे हो, लेकिन इसके बारे में किसी को बताना मत। अभी मुझे कुछ देर के लिए अकेला छोड़ दो, क्योंकि मेरे सर में दर्द हो रहा है। जाओ यहाँ से।
ठीक है मैडम, मैं इस मामले के बारे में किसी को कुछ नहीं बताऊंगा।
ठीक।
नहीं नहीं डॉक्टर साहब, आप ऐसा मत करिए। मैं आज शाम तक आपके जितने भी पैसे बनते हैं ना वो सब पहुंचा दूंगा, लेकिन आप ना मेरी माँ का इलाज मत रोकना। हाँ डॉक्टर साहब, वो कुछ मजबूरी आ गई थी, इस वजह से आपके पैसे नहीं पहुंच पाए। ठीक है ठीक है डॉक्टर साहब, मैं आज ही आपके पैसे पहुंचा दूंगा, मैं अभी आता हूँ।
तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, मैं अभी उसे यहाँ पर बुलाती हूँ। हेलो रोहित, अभी के अभी ऑफिस के अंदर आओ, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। ठीक है।
हाँ, अब क्यों वापस बुला लिया मुझे? मुझे तो पहले ही पता था कि ये कंपनी ना मेरे बिना नहीं चल पाएगी।
हाँ रोहित, ये कंपनी तुम्हारे बिना नहीं चल सकती और मैं तुम्हें इस कंपनी से बाहर निकालना भी नहीं चाहती, क्योंकि तुम अपना काम बहुत ईमानदारी से करते हो। बस अब तुम मुझे ये बताओ कि तुमने मेरे ऊपर हाथ क्यों उठाया?
हाँ मैडम, आप बिल्कुल ठीक बोल रही हो। मैंने जानबूझकर आपके ऊपर हाथ नहीं उठाया है, बल्कि मेरी मजबूरी रही है जो मैंने आपके ऊपर हाथ उठाया।
हाँ रोहित, वही तो मैं जानना चाहती हूँ कि ऐसी कौन सी मजबूरी थी तुम्हारी जो तुम्हें मेरे ऊपर हाथ उठाना पड़ा?
मैडम, आपको अच्छे से पता होगा कि पिछले तीन महीनों से मैं आपसे छुट्टी मांग रहा हूँ कि मैडम मुझे अपने गांव जाना है, लेकिन उसके बाद भी आप हर बार मुझे छुट्टी देने से मना कर देती हो, कहती हो कि मैं कहीं नहीं जाने दूंगी तुझे, तुझे यहीं पर रहकर काम करना होगा। तो मैडम, मैंने आपको बताया था कि काफ़ी लंबे टाइम से मेरी माँ बीमार चल रही है और गांव में उनकी देखभाल के लिए कोई है भी नहीं, इसलिए मुझे गांव जाना पड़ता। क्योंकि मैम साहब, अगर मेरी माँ को कुछ भी हो जाता ना तो मैं अपने आप को ज़िंदगी भर माफ़ नहीं कर पाता। बस इसी वजह से मैंने दिमाग लगाया कि मैं इस कंपनी से बाहर कैसे जा सकता हूँ। तो मैंने सोचा कि आप इस कंपनी की मैनेजर हो, आपके ऊपर हाथ उठा देता हूँ, जिससे कि आप गुस्से में आकर मुझे नौकरी से बाहर निकाल दोगी और मुझे गांव जाने का मौका मिल जाएगा, जिससे कि मैं अपनी माँ का इलाज अच्छे से करा लूँगा। क्योंकि नौकरी से बढ़कर मुझे मेरी माँ है। अगर मेरी माँ मुझे छोड़कर चली गई तो कभी वापस नहीं आएगी। मैम साहब, नौकरी का क्या है, नौकरी तो कभी भी मिल जाएगी।
रोहित, मुझे सच में नहीं पता था कि तुम्हारी माँ बीमार है। मैं तो ये सोच रही थी कि तुम गांव जाने के लिए बहाना बना रहे हो।
मैडम, माँ का झूठा नाम लेकर कोई बहाना नहीं बना सकता, क्योंकि माँ से बढ़कर ना इस दुनिया में कुछ भी नहीं है।
हाँ रोहित, आज तुमने मेरी आंखें खोल दी हैं। आज के बाद किसी भी एम्प्लॉय के साथ मैं ऐसा नहीं करूँगी। और हाँ, तुम्हें जितने भी दिन की छुट्टी चाहिए तुम ले लो और जाकर अपनी माँ का इलाज करवाओ। और तुम्हें जितने भी पैसों की ज़रूरत हो ना, तुम मुझे बता देना, मैं ट्रांसफ़र तुम्हारे अकाउंट में कर दूंगी। और छुट्टियों के तुम्हारे कोई पैसे भी नहीं कटेंगे, तुम्हारी महीने की सैलरी बराबर मिलेगी।
मैम साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने एक गरीब के बारे में इतना कुछ सोचा। लेकिन मैम साहब, आप ना मुझे माफ़ कर देना जो मैंने अनजाने में आपके ऊपर हाथ उठा दिया।
रोहित, तुमने जानबूझकर हाथ नहीं उठाया था मेरे ऊपर, मुझे सबक सिखाने के लिए हाथ उठाया था, इसलिए तुम्हें माफ़ी मांगने की कोई ज़रूरत नहीं है। और हाँ, अगर तुम मेरे साथ ये सब नहीं करते तो शायद मेरे कुछ भी समझ में नहीं आता। ठीक है, अब तुम जाओ अपने गाँव और माँ का इलाज अच्छे से कराना।
ठीक है मैम साहब, चलता हूँ।
हम्म।